विद्यार्थियों सुप्रभात। एफ एस इंटर कॉलेज दोरनिया बरेली की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की हिंदी और हिंदी विषय में काव्य खंड के अंतर्गत हमारा चल रहा है चैप्टर नंबर एक। चैप्टर नंबर एक चल रहा है सूरदास के पद। इससे पहले एक जो पद्यांश की व्याख्या है वो हम प्रीवियस लेक्चर में अपलोड कर चुके हैं। साथ ही सूरदास जी का जीवन परिचय भी हम प्रीवियस लेक्चर में लोड अपलोड कर चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं और इसकी व्याख्या देखते हैं। तो लिखा हुआ है, अविगत गति कछु कहत न आवे, जो गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावे, परम स्वाद सब ही सुनिरंतर अमित तोष उपजावे। यानी कि सूरदास जी क्या कहते हैं, आइए स्टार्टिंग से देखते हैं। अविगत, अविगत मतलब अज्ञात, निराकार, आप ईश्वर ले सकते हैं, ठीक है, यानी कि जो अज्ञात निराकार है, जिसका कोई आकार नहीं है, ईश्वर। गति मतलब उसकी स्थिति, कछु मतलब यानी उसके बारे में कुछ भी, कहत कहा नहीं जा सकता, आवे यानी कि कुछ भी कहा नहीं जा सकता, यानी कि कह सकते हैं कि उस निराकार ब्रह्मा के बारे में, इस ईश्वर के बारे में या उसकी स्थिति के बारे में कुछ भी कहा नहीं जा सकता या उसकी स्थिति का वर्णन नहीं किया जा सकता। ज्यों गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भागा भाव है, यानी कि जिस प्रकार गूंगा व्यक्ति कोई फल खाता है तो उसका जो स्वाद है वो किसी को बता नहीं सकता, उसका जो स्वाद है कैसा स्वाद है वो केवल अपने मन में ही अनुभव कर सकता है, महसूस कर सकता है कि इसका स्वाद कैसा है। उसी प्रकार क्या हो सकता है, परम स्वाद सभी सुनिरंतर अमित तोष उपजावे। उसी प्रकार क्या हो सकता है कि आनंद से भरे हुए, परम स्वाद यानी कि आनंद से भरे हुए और रसमय ईश्वर को प्राप्त करने के लिए, आनंद से भरे हुए और रसमय ईश्वर को प्राप्त करने के लिए निरंतर सभी को निरंतर अत्यधिक संतोष प्रदान करता है। ठीक है, आगे देखते हैं। मन वाणी को अगम अगोचर। अब ये क्या कर रहे हैं कि मन वाणी को अगम अगोचर, यानी कि वो जो ईश्वर है मन से वाणी से क्या है, अगम है। अगम मतलब जिस तक पहुंचा ना जा सके, अगम है, अगोचर है यानी कि जो दिखाई ना दे। मन वाणी को अगम अगोचर, जो जाने सो पावे। ये क्या है, मन से वाणी से बहुत दूर है, अगम है, अगोचर है, दिखाई नहीं देता है। इसको जो जाने सो पावे, इसको जो जान लेता है या इसको जो पा लेता है वही इसको जान सकता है, जो इसको पा लेता है वही इसको जान सकता है। रूप रेख गुण जात जुगति बिनु, यानी कि उस निराकार ब्रह्मा का, ईश्वर का ना तो कोई रूप है, ना कोई उसकी रेखा या आकृति है, ना कोई गुण है, ना कोई जाति है। निरालंब कित धावै, यानी निरालंब का मतलब होता है बिना किसी आधार के या बिना किसी सहारे के। तो सूरदास जी कह रहे हैं निरालंब कित धावै, यानी कि बिना किसी सहारे के हम उनको कहाँ देखते फिरें, यानी बिना किसी आसरे के हम उन्हें कहाँ देखते फिरें, यानी कहाँ कहाँ हम दौड़ें।
वही लिखा हो कि निरालंब कित धावे, यानी बिना किसी आसरे के हम कहाँ कहाँ दौड़ते हुए फिरें। सब विधि अगम विचारें तात सूर सगुन पद गावें, यानी कि अंत में सूरदास जी क्या कहते हैं कि मैं सब प्रकार से विचार करके आपकी लीलाओं का वर्णन करता हूँ। तो प्रिय विद्यार्थियों, अब देखते हैं परीक्षा की परीक्षा में प्रश्न किस प्रकार से आते हैं। ठीक है, सबसे पहले क्या होगा, प्रश्न आएगा कि इसका संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले आपको संदर्भ लिखना पड़ेगा। संदर्भ हेडिंग डालेंगे, इसके आगे क्या लिखेंगे जो मैं बोल रहा हूँ वो आप नोट करेंगे। ठीक है, क्या होगा कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड के पद शीर्षक से अवतरित है। इसके रचयिता महाकवि सूरदास जी हैं। ये क्या हो जाएगा, हमारा संदर्भ हो जाएगा। प्रसंग में क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश में महाकवि सूरदास जी ने भगवान श्री कृष्ण की साधना को अत्यंत कठिन बताया है। ये हमारा क्या हो जाएगा, प्रसंग हो जाएगा। व्याख्या मैंने इससे पहले आपको बता दी। काव्य सौंदर्य आपका क्या होगा, काव्य सौंदर्य हेडिंग डालेंगे, इसमें एक पॉइंट लिख लेंगे। सबसे पहले लिखा हुआ है कि इसमें क्या है कि निराकार की उपासना को कठिन बताया गया है, ठीक है, जैसा कि अभी बताया गया था, और तथा सगुण ब्रह्मा की उपासना को सरल बताया है। भाषा क्या हो जाएगी, भाषा ब्रज भाषा होगी। रस कौन सा होगा इसमें, शांत रस होगा। अलंकार क्या होगा, अनुप्रास, यमक और दृष्टांत अलंकार होंगे। और ये छंद कौन सा होगा, ये गेय पद होगा। ठीक है, गाने वाले होते हैं, इनको गेय पद कहा जाता है। तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए पद्यांश के साथ, एक नई व्याख्या के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।